स्वागत का तैयारी करो क्योंकि मनीष कश्यप अब जेल से बाहर निकलने वाला है। सोशल मीडिया पर मनीष कश्यप के समर्थक इस प्रकार का पोस्ट डालकर खुशी जता रहे। और सबसे पहले खबर जानिए कि मनीष कश्यप के ऊपर से NSA हट गया। अदालत ने NSA हटाने के साथ साथ जमानत अर्जी को मंजूर कर लिया। मतलब कि सबसे पहले राज्य सरकार ने जो NSA लगाया था, राष्ट्रद्रोह का केस लगाया था, उस राष्ट्रद्रोह के केस को अदालत ने बहस के बाद समाप्त कर दिया, उन धाराओं को हटा दिया। और एक प्रकार से अदालत के द्वारा NSA का हटना इस बात को साबित भी करता है कि सरकार ने जो NSA लगाया था वो NSA शायद गलत था, क्योंकि अगर गलत नहीं होता तो सरकार अपना दलील देती, अदालत उसको मानती और अदालत NSA नहीं हटाती। लेकिन फिलहाल मनीष कश्यप के ऊपर से NSA हट चुका है, जमानत अर्जी को मंजूरी मिल चुकी है। और इसके बाद समर्थक कह रहे हैं कि छठी मैया ने प्रार्थना सुन लिया कि छठी मैया के आगमन के पहले मनीष कश्यप को NSA उनके ऊपर जो लगा था उसको हटाने का आदेश अदालत ने दे दिया। अब आगे आपको एक एक करके हम सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। मनीष कश्यप बिहार की राजधानी पटना के बेऊर जेल में बंद है। अब मदुरई कोर्ट तमिलनाडु में इस मामले पर बहस हो रही थी। मनीष कश्यप के वकील वहां पर पक्ष रखते हैं। वो कहते हैं कि मनीष कश्यप के ऊपर NSA लगवा देना कहां तक ठीक है। अदालत के अंदर बहस चलती है, सरकार के वकील सरकार का पक्ष लेते हैं, कहते हैं कि ना, मनीष कश्यप वैसा अपराधी है, उस पर NSA लगना चाहिए। लेकिन तमाम बहसों के बाद, तमाम चीजों को देखने के बाद अदालत ने फैसला लिया कि मनीष कश्यप के ऊपर NSA का जो जो धारा लगा है वो धारा हटाया जाएगा। और इसके बाद खबर आती है कि मनीष कश्यप के ऊपर से NSA हट गया। दैनिक भास्कर ने इस खबर को लेकर के अपने रिपोर्ट में लिखा है और कहा है कि विस्तृत जानकारी जो है वो जब लिखित आदेश कोर्ट का आ जाएगा तब उसके बाद प्राप्त होगा। लेकिन फिलहाल मदुरई कोर्ट के तरफ से NSA हटाने का ऑर्डर हुआ। अब इसके बाद एक और बात सुनिए, जमानत अर्जी मनीष कश्यप के तरफ से लगाई गई थी अदालत में कि हमको जेल से बाहर निकाला जाए, बाकी का जो मामला है उन मामलों पर हम कानूनी प्रक्रिया जो होगी, जो सुनवाई होगी उसको हम पूरा करेंगे, लेकिन जमानत दी जाए हमको। तो कहा जा रहा है कि जमानत अर्जी को भी मदुरई की कोर्ट ने स्वीकार कर लिया।
मतलब कि मदुरई की अदालत ने मनीष कश्यप को जेल से बाहर निकाला जाएगा, इस बात पर भी मुहर लगा दी। अब मनीष कश्यप पटना के बेऊर जेल में बंद है। समर्थक कह रहे हैं कि छठी मैया के आगमन के पहले मनीष कश्यप को जमानत मिली, जमानत मिली तो मिली। सबसे बड़ी बात कि मनीष कश्यप के ऊपर से NSA को हटाने का आदेश अदालत ने दिया और इसके बाद अब कहा जा रहा है कि मनीष कश्यप को पटना के बेऊर जेल से बाहर निकाला जाएगा। फिलहाल कई महीने के बाद मनीष कश्यप जेल से बाहर निकलेंगे। सबसे पहले आपको याद हो तो तमिलनाडु के जेल में उनको रखा गया। कई महीनों के बाद वो बेतिया की अदालत में पेश होने के लिए आए, तब बेतिया की अदालत ने कहा कि मनीष कश्यप को अब बिहार से वापस नहीं ले जाना है, अगर रखना ही है तो आप बिहार में रखेंगे, बिहार की जेल में बंद रखेंगे। और उसके बाद मनीष कश्यप को पटना पेशी में लाया गया और इसके बाद पटना के बेऊर जेल में उनको शिफ्ट किया गया। फिलहाल मनीष कश्यप के ऊपर से NSA हटा है और जो जमानत अर्जी उनके तरफ से दी गई थी वो स्वीकार हुआ है। ये दो खबर आ चुकी है। अब आगे अदालत में क्या कुछ हुआ है, अदालत ने अपने आदेश में और क्या कहा है, जो भी आगे और जानकारी, जो भी अपडेट आएगा वह सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। और सबसे बड़ी बात कि अदालत का लिखित आदेश जब सामने आएगा तो एकदम विस्तृत जानकारी आ जाएगी कि अदालत ने क्या कुछ कहा है। लेकिन NSA अदालत ने हटाया है, जो उनके ऊपर राष्ट्रद्रोह का आरोप था, उस राष्ट्रद्रोह के आरोप से अदालत ने उनको मुक्त किया है। अब आगे देखिए कि और क्या कुछ खबर और क्या कुछ अपडेट मनीष कश्यप के बारे में निकलकर सामने आती है। कब तक वो जेल से बाहर निकल जाएंगे, मतलब कि जमानत अर्जी मंजूर होने के बाद भी, NSA हटने के बाद भी एक प्रक्रिया होती है, कानून का एक प्रक्रिया होता है, उस प्रक्रिया को फॉलो करना होता है और उसमें थोड़ा वक्त लगता है। तो अब देखना होगा कि चार दिन, पांच दिन, दस दिन में कब तक मनीष कश्यप जेल से बाहर निकलेंगे। आगे जो भी और जानकारी आएगी सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।